Hello everyone, welcome to Genique. तो डियर स्टूडेंट्स, आप लोगों के लिए झारखंड से बहुत बड़ी खबर आ रही है, ठीक है, जो कि अभी रिसेंटली सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल वालों के लिए बम्पर वैकेंसी निकली है, ठीक है, स्पेशली सिविल के लिए, ठीक है ना। तो हम लोग उसके डिटेल यहाँ देखने वाले हैं। ये डिप्लोमा, डिप्लोमा लेवल का एग्जाम है, इसमें डिप्लोमा, बीटेक सभी लोग एलिजिबल है, ठीक है ना। जो भी आपका डिप्लोमा किया, मिनिमम आपका डिप्लोमा यहाँ पे कैटेगरी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो इसकी डिटेल्स हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है ना। चलिए तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। पहला अगर बात करते हैं यहाँ पे, तो एग्जाम का नाम देखिए J D L C C E है, ठीक है। और मैं खुद झारखंड से हूं, तो लास्ट इसकी जो एग्जाम आई थी 2014 में आई थी, ठीक है। उसमें कुछ पैटर्न्स अलग थे, एग्जाम पैटर्न अलग थे, वहां प्री और मेंस ऐसा कुछ एग्जाम था, ठीक है ना। तो लेकिन इस बार जो पैटर्न है कुछ चेंजेस हुई है झारखंड का। इसका अभी नाम है जी J D L C C E, इसका मतलब हुआ झारखंड डिप्लोमा लेवल आपका कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम, इसका नाम यही है, Jharkhand diploma level combined competitive exam, ठीक है। तो चलिए इसकी डिटेल हम लोग देखते हैं, इसकी क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या चाहिए, आपका, अ, पेमेंट कितना मिलेगा, कितना वैकेंसी आई है, ठीक है ना, अ, स्टार्टिंग डेट रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट हो रहा है आपका, ठीक है ना, सब हम लोग यहाँ पे प्रॉपर्ली चेक करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रॉपर्ली। तो यहाँ पे पहला बात तो आपको यहाँ पे फीस दिया हुआ, परीक्षा का जो शुल्क है, अगर आप सौ रुपये लगेगा, अगर आप जनरल और ओबीसी है तो सौ रुपये लगेगा, और आपका पचास रुपये लगेगा अगर आप एससी एसटी से बिलोंग करते हो तो, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ देखिए आपका, यहाँ पे अगर बात करें तो यहाँ वैकेंसी की बात करते हैं। देखिए वैकेंसी क्लियरली दिख रही है आपको। अगर आप विद्युत इलेक्ट्रिकल से है, अब इलेक्ट्रिकल से डिप्लोमा किए हुए या बीटेक किए हुए हो, तो यहाँ पे आपकी जो वैकेंसी देख रही है, देखिए जनरल कैटेगरी के लिए आपका उन्नीस सीट है, जनरल के लिए उन्नीस है आपका। एस टी एस सी जहां पे देखिए एस टी के लिए बारह, एस सी वालों के लिए पांच और ओबीसी वन ओबीसी टू कैटेगरी के तीन तीन सीट दिया हुआ है आपको। तो कुल मिला के देखिए छियालीस यहाँ पे वैकेंसी आई है इलेक्ट्रिकल वालों के लिए, ठीक है। बाकी इसमें महिलाओं का सीट जो है आपका रिजर्व दिया हुआ है, और बाकी जो स्पोर्ट कोटा के हैं वो आपका रिजर्व यहाँ पे, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग यहाँ पे अगर हम बात करें सिविल इंजीनियरिंग की, तो सिविल इंजीनियरिंग में देखिए यहाँ पे अच्छी खासी वैकेंसी आई है। कुल आपका सिविल इंजीनियरिंग का कुल आपका एक सौ अट्ठासी पोस्ट आया है इसमें, ठीक है। इसमें आपका देखिए आपका अनारक्षित जनरल वालों के लिए सतहत्तर सीट दिया हुआ है, ठीक है। और आपकी एसटी कैटेगरी के लिए इक्यावन सीट्स यहाँ पे प्रोवाइडेड है, एसटी के लिए इक्यावन। और अगर बात करें एससी के तो बीस सीट्स दिया हुआ है, और यहाँ पे ओबीसी वन के लिए पंद्रह एंड ओबीसी टू के लिए सिक्स सीट्स है। तो ये सब वैकेंसी आप देखिए तो सिविल वालों के लिए बम्पर वैकेंसी निकली है। तो लास्ट टाइम दो हज़ार चौदह में जब एग्जाम हुआ तो उसमें भी आपका सिविल और मैकेनिकल की बम्पर वैकेंसी आई थी, ठीक है ना। उसमें इलेक्ट्रिकल का नहीं आया था, इस बार इलेक्ट्रिकल का आपको चालीस छियालीस सीट दे दिया है आपको, ठीक है। सेम यहां देख लीजिए आपका मैकेनिकल यांत्रिक विद्या हुआ, मैकेनिकल के भी आपकी इक्यावन सीट्स दिए हुए हैं।
क्लियर यहाँ तक? और अगर हम बात करें यहाँ पे मिनिमम क्वालिफिकेशन की यहाँ पे, तो क्वालिफिकेशन आप लोग मिनिमम डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है। मिनिमम आपको डिप्लोमा अगर किए हुए हैं तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बीटेक वाले भी इसको अप्लाई कर सकते हैं, क्लियर है। दूसरी बात, अब यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह होती है कि बाकी तो यहाँ पे देखिए पेमेंट वेमेंट तो जो है आपको मिल जाएगा पैंतीस हजार चार सौ से स्टार्ट है। और अगर बात करें यहाँ पे नेक्स्ट कि सर कौन कौन यहाँ पे भर सकता है, तो आपका यहाँ पे लिखा हुआ है क्लियरली कि आपको यहाँ पे मैट्रिक जो होना चाहिए, आपका जो मैट्रिक होना चाहिए, मैट्रिक, ठीक है, मैट्रिक यहाँ पे आपका टेंथ, टेंथ आपका जो मैट्रिक है यहाँ पे वो आपके झारखंड से होना चाहिए, ठीक है। अगर आप झारखंड के निवासी, आपका मैट्रिक वहां टेंथ झारखंड से ही होना चाहिए आपका मैट्रिक, ठीक है। आप कोई भी स्कूल से पास हुए हो तो आपका झारखंड से मैट्रिक होना चाहिए, ये चीज। अगर आप बाहर स्टेट्स में हो, दूसरे स्टेट्स में हो आप, और आपका झारखंड से, अगर आपका झारखंड से मैट्रिक हुआ है तो भी आप फॉर्म को भर सकते हो, ठीक है ना। लेकिन झारखंड से आपका मैट्रिक होना चाहिए, ये लिखा हुआ है आपको, क्लियर यहाँ तक। उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, तो आपकी जो, अगर आप, अगर आप, अगर आप डिप्लोमा कर रहे हो, ठीक है, आप डिप्लोमा कर रहे हो और अगर आप आपकी डिग्री लास्ट डेट जो है फॉर्म भरने तक अगर आ जाती है, मतलब लास्ट डेट यहाँ पे आपको 22 फेब तक आपका लास्ट डेट दिया हुआ है, तो उससे पहले तक अगर आपकी डिग्री आ जाती है तो आप एलिजिबल हो, ठीक है, आप, आप भर सकते हो। अगर 22 फरवरी से पहले अगर आप, आपकी डिग्री आ जाती है तो आप इसमें भरने के लिए एलिजिबल हो, ठीक है ना। अगर उसके बाद अगर डिग्री नहीं आई है, आप अपीयरिंग में हो, अगर डिग्री नहीं आए तो आप एलिजिबल नहीं हो, ठीक है। चलिए, तो याद ये सब आपको यहाँ पर ध्यान रखना है फॉर्म भरने समय। चलिए अगर नेक्स्ट बात करते हैं सब, तो आपका स्पोर्ट्स कोटा की जो है दिया हुआ है यहाँ पे देख लीजिए, और यहाँ पे देखिए 35 वर्ष आपको दिया हुआ है मैक्सिमम, यहाँ पे आपको थर्टी फाइव ईयर्स आपको दिया हुआ है जनरल वालों के लिए, थर्टी सेवन ईयर्स दिया हुआ है ओबीसी के लिए, ठीक है ना। और थर्टी एट और फोर्टी ईयर्स देख रहे हैं आपको एससी एसटी के लिए फोर्टी ईयर्स तक आपको category age maximum age limit दिया हुआ गया है यहाँ पे, ठीक है। चलिए, और अगर हम लोग आगे, आगे बातें करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर हम सिलेबस की बातें करते हैं, सिलेबस की बातें करते हैं और यहाँ पे कैसे एग्जाम्स होगी, कितना आपका यहाँ पे मैक्सिमम जो है आपका कब से स्टार्ट होगा, इसके सबके बारे में बात करेंगे हम यहाँ पे, ठीक है ना। तो अगर हम देखते हैं इलेवन, यहाँ पे जो फॉर्म की फिलअप डेट है वो आपकी रजिस्ट्रेशन जो स्टार्ट होगी वो तेईस जनवरी से स्टार्ट हो रही है, ट्वेंटी थ्री जनवरी ये दो हज़ार बाईस, तेईस जनवरी दो हज़ार बाईस से आपका स्टार्ट होने वाला। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक पेज नंबर ग्यारह में आप देखने को मिलेगा, इसके बारे में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है प्रॉपरली, यहाँ देखिए आपको प्रॉपरली सब लिखा हुआ, रजिस्ट्रेशन जो है आपका, रजिस्ट्रेशन जो है दिखा हुआ है यहाँ पे देखिए तेईस, ट्वेंटी थ्री जनवरी दो हज़ार बाईस से आपका स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। और टिल कहां तक आपका बाईस फरवरी तक आपका डेट है यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करने का, सुनाए कि नहीं। तो ये आपको यहाँ तक देख लीजिए प्रॉपरली डेट दिया हुआ तेईस तारीख से, अभी बहुत पहले ही आ गया है, इसका नोटिफिकेशन आउट, आउट हो चुकी है, ठीक है। लेकिन इसका स्टार्टिंग कब से होगा, तेईस जनवरी से, ठीक है। और देखिए अगर आपका भुगतान करने का, अगर फीस पेमेंट करने की डेट जो है आपका लास्ट दिया हुआ है पच्चीस दो, पच्चीस मतलब पच्चीस फरवरी तक आपका लास्ट डेट दिया हुआ फीस को पे करने का।
उसके अगर अगर देखें यहाँ पे, अगर आपको प्रिंट आउट निकालना, फोटो अपलोड करने का और सिग्नेचर अपलोड करने का, उसका डेट दिया हुआ सत्ताईस दिया हुआ, देखिए सत्ताईस दो दो हज़ार बाईस को आपको फोटो या आपको सिग्नेचर को अपलोड करने का डेट दिया हुआ, उसको प्रिंट आउट निकाल सकते हैं अपलोड करके, ठीक है ना। और अगर आपको कुछ मिस्टेक्स हो गई है, उसको आपको सुधारना है, मिस्टेक्स हो गई, कुछ गलती हो गई है डेटा वोटा में, तो आप वहां पे अट्ठाईस दो से लेकर के दो तीन तक, दो तीन मार्च तक आप भर सकते हो, दो मार्च तक आप वहां पे आप उसको सुधार सकते हो, जो भी गलती की है उसको करेक्शंस कर सकते हो, ठीक है, समझ कि नहीं। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना चीजों को प्रॉपरली, कब से स्टार्ट हो रही है इस चीज को, क्लियर यहाँ तक। अब अगर हम बात करें इसकी एग्जाम पैटर्न की, तो एग्जाम आपका दो चरण में होगी। अब यहाँ पे प्री और मेंस हटा दिया, लास्ट टाइम टू प्री और मेंस हुआ करती थी। अब यहाँ पे आपका जो, यहाँ पे आपका पैटर्न जो है स्पेशली हटा दिया गया है। पैटर्न की अगर बात करें तो इस यहाँ पे दो पेपर होगी, पेपर वन आपकी वो भी टू आवर्स की होगी, पेपर टू भी आपकी टू आवर्स की होगी, ठीक है ना। तो पेपर वन में आपको स्पेशली जनरल इंजीनियरिंग पूछा जाएगा, जनरल इंजीनियरिंग, ठीक है। पेपर वन में आपका जनरल इंजीनियरिंग पूछा जाएगा। जैसे देखिए ये आपको दिया हुआ सिलेबस, पत्र वन, देखिए पत्र वन सामान्य अभियांत्रिकी, मतलब यहाँ पे जनरल इंजीनियरिंग पूछा जाएगा आपसे। इसमें आपको लगभग, इसमें जो क्वेश्चंस होंगे आपके अस्सी, अस्सी क्वेश्चंस होंगे, लिखा हुआ अस्सी प्रश्न लिखा है ना आपको, देखिए अस्सी प्रश्न दिया हुआ है जनरल इंजीनियरिंग में। इसमें आपको सारे इंजीनियरिंग के आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए, जैसे कि आपको इलेक्ट्रिकल का, आपको सिविल का और मैकेनिकल का भी, अगर आप इलेक्ट्रिकल वाले सबका बेसिक सबको पता होना चाहिए, यही इसलिए अस्सी प्रश्न उससे आने वाले हैं पेपर वन में। दूसरा आपका जीके है, यहाँ पे सामान्य ज्ञान जीके जो है आपका उसमें चालीस प्रश्न, ठीक है, आपका जनरल अवेयरनेस बोल सकते हैं चालीस प्रश्न उसमें आ रहे हैं, चालीस प्रश्न, तो टोटल आपका एक सौ बीस प्रश्न जो आएंगे आपके पेपर वन में होंगे, और दो घंटा होगा इसका भी, दो घंटा आपका इसमें टाइम दिया होगा, ये पेपर वन होगा, ठीक है। और एक ही दिन में आपका सेकेंड जो पेपर होगा आपका, नेक्स्ट देखिए सेकेंड पेपर जो कि आपके डिसिप्लिन पर डिपेंड करेगा। अगर आप, आप इलेक्ट्रिकल से हैं तो इलेक्ट्रिकल का आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसमें भी आपका जो क्वेश्चंस होंगे, यहाँ पे देखिए आपको दिया हुआ है, उसमें भी आपका क्वेश्चन एक सौ, देखिए सिविल इंजीनियरिंग पत्र टू, तो यहाँ भी आपको एक सौ बीस क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है ना आपके। और इसमें भी आवर जो होंगे आपके दो घंटा ही आवर रहेंगे, समझ के समझ कि नहीं। तो दो घंटा आपका, अगर आप सिविल से हैं तो सिविल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो आपको इस चीज को प्रॉपरली फोकस करना। दो घंटा आपको टोटली चार घंटा के एग्जाम होंगे, पेपर एक ही दिन में हो जाएंगे, पेपर वन पेपर टू, ठीक है। पेपर वन होने के बाद कुछ गैप होगी, उसके पेपर टू हो गई आपकी, तो आप अपने हिसाब से देख लीजिए, तैयारी कीजिए। आप सिविल से तो सिविल के फॉर्म भरिए, ठीक है। और सिविल की अच्छी खासी वैकेंसी आई है, एक सौ अट्ठासी के आसपास है, मैकेनिकल का भी बावन, ठीक है, और इलेक्ट्रिकल फोर्टी सिक्स। तो आप बस रेडी रहिए, सिलेबस भी आपको डिटेल दिया गया है, तो नेक्स्ट वीडियोस में मैं कवर करूंगा, जो भी सिलेबस होगी उसको मैं कवर करूंगा, ठीक है। तो फिर थैंक यू एवरीवन।